हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू और एट्यूब चैनल नेचर एडवाइजर स्वागत है आप सभी का दोस्तों वीडियो में जो पोधा आपको दिखाई दे रहा है इसके बहुत सारे नाम है पर मुख्यता आयूरवेद में इसे अपा मार्ग के नाम से जानते हैं अपा मार्ग को चिर्चिटा, लडजीरा, चिर्चिडा, चिर्चिडा भी बोलते हैं यह एक बहुत ही साधानाट पोधा है जो आपको आपके घर के आसपास या जंगल जाड़ में मिल जाएगा अब मार्ग पोधे को प्राया लोग बेकार समझते हैं लेकिन ऐसा नहीं है यह एक जड़ी बूटी है और इसके कई अवसदी गुड़ें कई रगों के इलाज में चिर्चिटा के इस्तिमाल के फायदे मिलते हैं दानतों के रोग घाव पाचन तंद्र विकास सहित अनेग विमारियों में इसका प्रियोग मिलता है तो दोस्तों आज के वीडियो में हम इसके प्रियोगों के बारे में बात करेंगे कि इसको कैसे प्रियोग करें और इसके क्या-क्या फायदे हैं मुह के चालों के समस्या में अपमार का प्रियोग किया जाता है मुह में चाले होने पर अपमार के गुड़ फायदे मन दोते हैं इसके लिए आपको अपमार के पत्तों का काड़ा बना कर मुह का गरारा करना पड़ता है इससे चाले ठीक हो जाते है चर्म रोग में भी इसके बहुत सारे फायदे हैं इसके पत्तों को पीस कर लगाने से फोड़े फुनसी आदी चर्म रोग और गांट के रोग ठीक हो जाते हैं जोडों के दर्द में भी इसका प्रियोग किया जाता है चिचिडा के दस बारे पत्तों को पीस कर इने गरम कर लें और इनको जोड़ों पर बादें इससे जोड़ों के दर्द में काफी आराम मिलता है आदिसीसी यानि माइग्रेन में भी इससे फैदा होता है चिचिडा के बीजों के चूड को केवल सुंगने से माइग्रेन में आराम मिलता है इसके सुंगने से मस्किस के अंदर जमा हुआ कप पतला होकर नाक के जरिये बाहर निकल जाता है योनी के दर्द में भी इस पोदे से काफी आराम मिलता है चिचिडा की जड पत्ते वद तना को पीसने और महिलाएं इसे प्रसों के बाद अपनी योनी पर लेप करें ऐसा करने से दर्द ठीक हो जाता है चिचड़ा पौदे के जड़ की रस को रूई में भुगएं और इसे योनी में रखें ऐसा करने से दर्द और मासिक दर्मे की रुकावट खतम हो जाती है बवसीर यानि पाइल्स में यह रामबाड ओस दिये एक हपते लगातार इसके पत्तों का काड़ा बना कर पीने से बवसीर में काफी फायदा होता है पत्थरी की बीमारी में भी इसका प्रियोग किया जाता है चिचड़ा की 5-10 ग्राम ताजी जड़ को पानी में पीस लें इसे घोल कर पिलाने से पत्थरी की बिमारी में बहुत लाव होता है यह आउसदी किड्नी की पत्थरी को टुकलिट कोड़े करके सरीशे बाहर निकाल देती है किड्नी में दर्द के लिए भी आउसदी काफी काम करती है आँखों की बीमारी में भी इसके जड़ का प्रयोग किया जाता है इसके जड़ के रस में दो चम्मच मधु मिलाएं और इसे दो-दो बोत करके आँखों में डालने से आँख के रोग खीक हो जाते हैं तो दोस्तों आप ऐसे ही जड़ी बूटीयों के वीडियो रोज प्रतिदीन चाहते हैं तो इस चैनल को सस्क्राइब करें और साथे साथ वीडियो को लाइक करें और वीडियो को सेयर करें